Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में PET के सिलेबस में जो एक टॉपिक दिया हुआ है दिल्ली सल्तनत, उसे कंप्लीट कवर करेंगे। जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं सभी यहाँ पे देखेंगे। और इससे पहले हम अरब आक्रमण भी थोड़ा देख लेते हैं, जिससे कोई भी क्वेश्चन इससे पहले भी बने तो गलत ना हो। और इससे पहले PET की पूरी प्लेलिस्ट बना दी है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दस वीडियो अभी तक हो चुके हैं, बाकी के वीडियोस लगातार आते रहेंगे। सिलेबस वाइज सभी चीज़ें क्रम से ही चलेंगी। PET का पेड ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, पूरा वीडियो का लिंक दिया हुआ है, उसे देखने के बाद ही आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत पर अरबों का जो पहला आक्रमण हुआ था, पहला सफल आक्रमण हुआ था, वो किसने किया था? तो मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ था सात सौ बारह ईस्वी में। सात सौ बारह ईस्वी में अरबों का पहला आक्रमण हुआ मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में। और इस आक्रमण में उसने सिंध विजय की थी। मोहम्मद बिन कासिम ने कहाँ की विजय की थी? सिंध की विजय की थी। अगर पूछा जाए यहाँ पर सिंध का उस टाइम पे शासक कौन था भारतीय, तो वो था दाहिर। सिंध का शासक था दाहिर। उसी टाइम पे मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध विजय की थी। अगला यहाँ पर बात करें महमूद गजनवी जो था, इसका पहला आक्रमण कब हुआ था? तो यहाँ पे अरबों के आक्रमण की बात की जा रही है। पहला जो प्रमुख है वो है मोहम्मद बिन कासिम, दूसरा है महमूद गजनवी। इसका आक्रमण हुआ था सन एक हज़ार ईस्वी में। अब महमूद गजनवी के पिता का नाम भी पूछा जा सकता है, तो सुबुक्तगीन इसके पिता का नाम था। एक हज़ार में इसने पहला आक्रमण किया। टोटल कितनी बार आक्रमण किया है महमूद गजनवी ने? तो कुल सत्रह बार इसने आक्रमण किया था भारत पर। अब बात करें यहाँ पर गजनी वंश का संस्थापक कौन था, जिसका ये एक, एक राजा यहाँ पे महमूद गजनवी भी था। इसके पिता का नाम सुबुक्तगीन है, लेकिन गजनी वंश का जो संस्थापक था उसका नाम था अल्पतगीन। अल्पतगीन भी नाम पूछा जा सकता है गजनी वंश के संस्थापक का नाम। आगे बात करते हैं, अब महमूद गजनवी के जो प्रमुख आक्रमण थे वो कहाँ कहाँ पे हुए थे? तो पहला तो यहाँ पे सोमनाथ मंदिर, मंदिर पर उसने एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया था। अंतिम जो आक्रमण था एक हज़ार सत्ताईस में किया था। टोटल सत्रह बार किए थे। पहला वाला एक हज़ार ईस्वी में किया था और सोमनाथ मंत्री मंदिर वाला एक हज़ार पच्चीस में किया था। अंतिम आक्रमण एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में किया था। अब इसके बारे में पूछा जाता है कि एक जो एक व्यक्ति थे अलबरूनी, जो कि महमूद गजनवी के साथ ही भारत आया था। पूछा जाता है किसके टाइम पे किसके साथ आया था अलबरूनी भारत, तो महमूद गजनवी के साथ आया था। और ये पहला मुस्लिम व्यक्ति था अलबरूनी जो आके भारत में बस गया। सभी हिंदू ग्रंथों को पढ़ा इसने, किताबुल हिंद की इसने रचना की। किताबुल हिंद को तहकीक हिंद भी कहा जाता है, तो अलबरूनी की रचना है तहकीक हिंद। आगे बात करते हैं मोहम्मद गोरी, इसके बाद आया महमूद गजनवी के बाद मोहम्मद गोरी आया था ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में, इसने मुल्तान पर आक्रमण किया था। आगे बात करें मोहम्मद गोरी का जो दूसरा आक्रमण था उसमें ये किससे हार गया था, तो पूछा जाता है मोहम्मद गोरी को किसने हराया था, तो भीम द्वितीय ने हराया था। हमने राजपूत वाले चैप्टर में इसे पढ़ा था, भीम द्वितीय ने हराया था। सोलंकी वंश का ये शासक था। ग्यारह सौ अठहत्तर में इसने मोहम्मद गोरी को हराया था।
आगे जो प्रमुख युद्ध इसके हुए मोहम्मद गोरी के, उसमें था पहला जो तराइन का पहला युद्ध था, प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में ईस्वी में हुआ, जिसमें मोहम्मद गोरी हार गया था पृथ्वीराज चौहान से। पहले भीम द्वितीय से हारा, उसके बाद पृथ्वीराज चौहान से भी हार गया। फिर तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ ग्यारह सौ बानवे में। इसमें मोहम्मद गोरी जो था ये फिर से आया और अपनी पूरा संगठित करके सेना आया और पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया ग्यारह सौ बानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में। फिर अगला जो युद्ध है प्रमुख युद्ध वो है चंदावर का युद्ध, ग्यारह सौ चौरानबे में हुआ था, बानबे के दो साल बाद। ये मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच में हुआ था, जिसमें जयचंद हार गया और मोहम्मद गोरी की जीत हुई थी चंदावर के युद्ध में, ग्यारह सौ चौरानबे में हुआ था। तो तीन प्रमुख चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तराइन का पहला युद्ध इक्यानबे, दूसरा वाला बानबे, चंदावर का युद्ध चौरानबे। आगे बात करते हैं यहाँ पे, अब सल्तनत काल पे डायरेक्ट आ जाएंगे, जो मेन टॉपिक दिया हुआ है सिलेबस में PET वाले। इसके अलावा ये RO/ARO के लिए भी इंपॉर्टेंट है। RO/ARO के लिए जो ये वाला पूरा चैप्टर है वो डिटेल में आपको प्रोवाइड किया जा चुका है पहले ही, इसका नोट्स भी आपको दे दिया गया है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। आगे बात करेंगे सल्तनत काल कब से कब तक चला था, बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक चला था। ये याद होना चाहिए, बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छब्बीस में जब बाबर आ गया था उसके बाद इसका अंत हो गया था सल्तनत काल का। अब सल्तनत काल में पांच प्रमुख वंश हैं। पहला वंश है गुलाम वंश, जिसे मामलूक वंश भी कहा जाता है। दूसरा है यहाँ पर खिलजी वंश, तीसरा है तुगलक वंश, चौथा है सैयद वंश, पांचवा है लोदी वंश। तो ये पांचों के क्रम भी याद होने चाहिए, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी। आगे बात करेंगे, पहला यहाँ पे वंश देखते हैं गुलाम वंश, जिसे कहते हैं मामलूक वंश। अब क्रम से इसमें कौन कौन से शासक हुए, तो सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसने स्थापना की थी गुलाम वंश की। ये स्थापना कब की थी, बारह सौ छह में। बारह सौ छह में कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की कहा जा सकता है, या फिर गुलाम वंश की स्थापना की। तो दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कौन हो गया, कुतुबुद्दीन ऐबक। दूसरा यहाँ पे जो शासक है वो है आराम शाह, उसके बाद इल्तुतमिश आता है, फिर रुकनुद्दीन आता है, इल्तुतमिश के बाद रुकनुद्दीन, फिर रजिया बेगम, मोइनुद्दीन बहराम शाह। सब नहीं याद करना है, ये जो क्रम है आप अगर RO/ARO का एग्जाम दे रहे हैं तब इसका क्रम याद होना चाहिए। PET के एग्जाम के लिए क्रम इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी हम आगे बात करेंगे क्या क्या पढ़ना है इसके लिए। अलाउद्दीन मसूद शाह, नासिरुद्दीन महमूद, बलबन और कैमुअर्स। कैमुअर्स के बाद कैकुवाद भी आया था। तो ये इतनी चीज़ें याद होनी चाहिए। अब यहाँ पे क्या क्या पूछा जा सकता है, तो पहले तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पूछा जा सकता है, इल्तुतमिश के बारे में पूछा जा सकता है, रजिया बेगम के बारे में PET के एग्जाम में पूछा जा सकता है, बलबन के बारे में पूछा जा सकता है। तो चार राजाओं को हमें पढ़ना है, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, उसके बाद बलबन। यहाँ पे सबसे पहले पढ़ेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। तो गुलाम वंश का ही संस्थापक था, या कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत का संस्थापक था। और कुतुबुद्दीन ऐबक जो है मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी का ये गुलाम था पहले, तो ये गुलाम था, इसलिए इसे वास्तविक संस्थापक नहीं कहा जाता है। अगर वास्तविक संस्थापक की बात करेंगे, अगर दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन था या गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो वो इल्तुतमिश था, इसके बाद आएगा।
तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था एक गुलाम था गोरी का। राजधानी इसकी थी लाहौर। उपाधि अगर पूछा जाए कुतुबुद्दीन ऐबक की उपाधि क्या क्या थी, तो लाख बख्श थी, मतलब ये लाखों में दान देता था इसलिए लाख बख्श कहा जाता था। पील बख्श कहा जाता था क्योंकि ये हाथियों का भी दान करता था। कुरान ख्वां कहा जाता था इसे क्योंकि कुरान का ये एक सस्वर पाठ, मतलब जो गा, गायन वाली शैली में ये कुरान का पाठ करता था, इसलिए इसे कुरान ख्वां की उपाधि दी गई थी। पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सी उपाधि कुतुबुद्दीन ऐबक की है, तो ये सभी उपाधियां हैं जो काफ़ी फेमस है। आगे बात करेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या क्या चीज़ें बनवाई थी जिनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले तो इसने कुतुब मीनार की नींव रखी थी। कुतुब मीनार को पूर्ण किसने करवाया था, तो आगे इल्तुतमिश आएगा। इल्तुतमिश ने इसे पूर्ण करवाया था, लेकिन इसकी नींव रखी थी कुतुब मीनार की कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया था अजमेर में कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये सभी चीज़ें पूछी जाती हैं। कुतुब मीनार दिल्ली में है, कुव्वत उल इस्लाम जो मस्जिद है ये भी दिल्ली में है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में स्थित है। मैचिंग वगैरह में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मृत्यु कब हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक की, तो ये 1210 में हुई थी, चौगान खेलते समय, या फिर चौगान को पोलो भी कहा जाता है, तो पोलो खेलते टाइम कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी 1210 में। तो 1206 से 1210 तक ही रहा था ये। मकबरा मकबरा अगर पूछा जाए कहाँ स्थित है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा लाहौर में स्थित है, क्योंकि लाहौर ही उस टाइम पे इसकी राजधानी थी। आगे बात करेंगे अगला जो प्रमुख शासक है गुलाम वंश का, वो है इल्तुतमिश। ये 1211 से लेकर 1236 तक था। इससे पहले एक और आया था, लेकिन वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं, आराम से आया था, जो कि एक ही साल में इल्तुतमिश ने उसे हरा दिया था। किस युद्ध में हराया था, तो जूंद के युद्ध में हराया था, जो PET के एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इल्तुतमिश की बात करें तो ये एक एल्बरी तुर्क था, पहले ये बदायूं का इक्तेदार था। पूछा जा सकता है कि इल्तुतमिश राजा बनने से पहले कहाँ का इक्तेदार था, तो बदायूं का इक्तेदार था। इसने अपना राजधानी ट्रांसफर जो है वो कर लिया था लाहौर से दिल्ली। दिल्ली राजधानी किसने बनाई सबसे पहले सल्तनत काल में, तो इल्तुतमिश ने बनाई थी। दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है। इसके अलावा इसे जो है बगदाद के खलीफा से वैधानिक स्वीकृति प्राप्त थी कि आप सुल्तान बन जाओ। इससे पहले जो था कुतुबुद्दीन वो एक गुलाम था, उसको गुलाम कहा जाता था क्योंकि वो शासक बनने के पहले मुक्त नहीं हुआ था दास्ता से, और ये इल्तुतमिश जो है दास्ता से मुक्त हो चुका था पहले ही। आगे बात करेंगे, इल्तुतमिश ने एक टुकड़ी बनाई थी, 40 सरदारों की टुकड़ी, जिसे कहा जाता था तुर्कान ए चहलगामी। तो तुर्कान ए चहलगामी की स्थापना किसने की, इल्तुतमिश ने की। इसके अलावा इल्तुतमिश के टाइम पे चंगेज खान जो एक मंगोल शासक था वो भी आया था, भारत की सीमा तक आया था। ये जलालुद्दीन मंगबर्नी का ये पीछा करते हुए आया था, ये मध्य एशिया से भागता हुआ यहाँ पे आया था इसका पीछा करते हुए, लेकिन इसने आक्रमण नहीं किया था भारत पे। तो पूछा जा सकता है किसके टाइम पीरियड में आया था चंगेज खान, तो इल्तुतमिश के टाइम पे आया था। आगे बात करेंगे, इल्तुतमिश ने चांदी का टंका चलवाया था, तांबे का जीतल चलवाया था, इस तरह के सिक्के चलवाए थे, इसलिए इल्तुतमिश को सिक्कों का राजकुमार भी कहा जाता है।
आगे बात करेंगे, इसका एक बेटा था नासिरुद्दीन। तो नासिरुद्दीन की मृत्यु हो गई थी इसी के टाइम पे, इल्तुतमिश के टाइम पे। तो इसका मकबरा भी इसने बनवाया था इल्तुतमिश ने, और मकबरा की जो एक विशुद्ध शैली है उसका आविष्कारक भी कहा जाता है इल्तुतमिश को। इसके बाद इसने जो है अपनी बेटी रजिया सुल्तान उसको अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर दिया था कि मेरे बाद जो है कौन राजा बनेगा। तो रजिया सुल्तान अपनी बेटी को राजा बनाना चाहता था, लेकिन जो अमीर व्यक्ति थे, जो उस टाइम पे कहा जाता था जो बड़े लोग थे, जो दरबार में रहते थे, उन सभी ने रजिया को राजा नहीं बनाया। इसके पहले एक और जो व्यक्ति थे उन्होंने रुकनुद्दीन को राजा बना दिया था, रजिया को नहीं बनाया था। लेकिन बाद में रजिया जो है जनता के आधार पर, जनता से विनती करके, जनता के सामने प्रेजेंट होके इसने जो है सुल्तान का पदवी धारण कर लिया था, तो गद्दी पर बैठ गई थी रजिया बाद में। तो पहले ये मुस्लिम शासिका बनी। अब रजिया के बारे में पढ़ना है, 1236 से 1240 तक थी रजिया सुल्तान, पहली मुस्लिम शासिका थी महिला। इसके अलावा अमीर आखुर के पद पर कुछ चीज़ें इसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अमीर आखुर के पद पर, अमीर आखुर किसे कहा जाता था? तो घोड़ों के सरदार को कहा जाता था। उस पद पर इसने एक प्रमुख व्यक्ति को नियुक्त किया जिसका नाम था जमालुद्दीन याकूत। तो जमालुद्दीन याकूत किस पद पर नियुक्त था? अमीर आखुर के पद पर नियुक्त था। इसके अलावा इन्होंने जो विवाह किया रजिया सुल्तान ने, वो अल्तुनिया से विवाह किया था। अल्तुनिया ने पहले विद्रोह कर दिया था, उसी विद्रोह का दमन करने के लिए पंजाब के साइड गई थी रजिया सुल्तान, लेकिन वहाँ पे इन्होंने अल्तुनिया से विवाह कर लिया। जब यहाँ वहाँ पे ये गई थी विद्रोह का दमन करने, तभी दिल्ली में जो है जो अमीर लोगों थे उन लोग थे उन्होंने बहराम शाह को गद्दी पर बैठा दिया था। पहले वो रजिया सुल्तान को चाहते ही नहीं थे गद्दी पर बैठे, लेकिन जब वो चली गई यहाँ से विद्रोह का दमन करने राजा बनने के बाद, तो उन्होंने बहराम शाह को गद्दी पर बैठा दिया। जब वहाँ से वो वापस आ रही थी शादी करने के बाद अल्तुनिया से, तो रास्ते में ही हरियाणा के पास कैथल नामक स्थान पर 1240 में रजिया सुल्तान की हत्या करवा दी गई। तो इस तरह से रजिया सुल्तान की कहानी खत्म हो गई। आगे बात करेंगे बलबन की, जो कि 1265 से सतासी तक था। यहाँ पे ये सब डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इनके काम है वही सब इंपॉर्टेंट है। ये अलबरी तुर्क था और खुद को अफराशियाब का वंशज बताता था। बलबन के बारे में पूछा जा सकता है कि किसका वंशज था, तो अफराशियाब का वंशज था। अगली चीज़ जो है बलबन के बारे में जो पूछी जा सकती है वो है वास्तविक नाम। बलबन का वास्तविक नाम क्या था? तो बहाउद्दीन था बलबन का वास्तविक नाम। इल्तुतमिश ने ग्वालियर विजय के टाइम पे बलबन को खरीदा था। तो बलबन जो है पहले दास था इल्तुतमिश का, लेकिन बाद में ये राजा बन गया। और इसने जो एक नीति चलाई थी जिसका नाम है रक्त और लौह की नीति। रक्त और लौह की नीति किसने चलाई थी? तो बलबन ने चलाई थी। ये एक बहुत शक्तिशाली शासक था, ये सबको मतलब दबा के रखता था। जो अमीर लोग थे वो भी ज़्यादा उठ नहीं पाए थे। ये अपना जो सत्ता का केंद्र था वो राजा के अंदर निहित रहता था इसके टाइम पे। आगे बात करते हैं, इसको उलूग खां की उपाधि किसने दी थी? तो इसी बलबन के पहले एक और जो शासक था नासिरुद्दीन महमूद, उसने इसे उपाधि दी थी उलूग खां की। तो पूछा जा सकता है अब नासिरुद्दीन महमूद के बारे में चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उलूग खां की उपाधि किसने दी थी? नासिरुद्दीन महमूद ने दी थी बलबन को। इसके अलावा बलबन ने क्या चलाया था, क्या ख़त्म किया था? एक जो ये व्यवस्था तुर्कान चहलगामी जो इल्तुतमिश ने शुरू की थी उसको बलबन ने ख़त्म कर दिया। तुर्कान चहलगामी के द्वारा जो अमीर लोग थे वो इकट्ठा हो जाते थे और राजा के खिलाफ हो जाते थे, इसीलिए बलबन ने इसको ख़त्म किया था।
अब बात करते हैं एक और, सिजदा पाबोस की शुरुआत की थी। सिजदा में वो होता है जो लोग जो है लेट के प्रणाम करते हैं किसी को, उसी को सिजदा पाबोस कहा जाता है। तो ये प्रथा जो है इसकी शुरुआत किसने की? बलबन ने की थी। नवरोज एक पारसी त्यौहार होता है, इसकी शुरुआत भी बलबन ने की थी। इसके अलावा एक सैन्य विभाग की स्थापना की थी जिसका नाम है दीवाने अर्ज। तो दीवाने अर्ज किससे संबंधित है पूछा जा सकता है, तो सैन्य विभाग से संबंधित है और इसकी स्थापना बलबन ने की थी। एक और गुप्तचर विभाग की भी इसने स्थापना की थी जिसका नाम है बरीद मुमालिक। तो बरीद मुमालिक किससे संबंधित है? गुप्तचर विभाग से संबंधित है। इसके अलावा इसकी स्थापना किसने की? तो स्थापना बलबन ने की। अगला जो है यहाँ पर, अब यहाँ पे चार ही लोग इंपॉर्टेंट थे, पूरे जो गुलाम वंश था पूरे में चार लोग इंपॉर्टेंट थे। पहला कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरा इल्तुतमिश, तीसरा रजिया सुल्तान, चौथा बलबन। अब यहाँ पे खिलजी वंश पे आते हैं जो दूसरा वंश है, 1290 से 1320 तक ये रहा था। अगर पूछा जाए जो पांचों वंश है उनमें सबसे छोटा वंश कौन सा है, सबसे कम टाइम तक कौन सा चला, तो ये केवल 30 साल तक चला था और सबसे छोटा वंश था खिलजी वंश। अब इसमें तीन शासक हुए प्रमुख। पहला यहाँ पर जलालुद्दीन जो संस्थापक था, 1290 में स्थापना की थी खिलजी वंश की। दूसरा जो शासक है वो है अलाउद्दीन खिलजी। अब जो पूरा कहानी खिलजी वंश की है वो सब अलाउद्दीन खिलजी के अंदर ही है, इसी को हमें डिटेल में पढ़ना है। तीसरा जो प्रमुख शासक है वो है मुबारक खिलजी। तो अब जलालुद्दीन के जलालुद्दीन खिलजी के बारे में बस इतना चीज़ पूछा जा सकता है कि खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। और इसको एक उपाधि प्राप्त थी जिसका नाम है शाइस्ता खां। शाइस्ता खां किसकी उपाधि थी? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की। बाद में जलालुद्दीन की हत्या किसने कर दी? अलाउद्दीन खिलजी ने। अगर आपने खिलजी वाली मूवी देखी होगी जो आई थी पद्मावत मूवी, वो देखी होगी तो उससे पता होगा अलाउद्दीन खिलजी ने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या कर दी। उसके बाद खुद खुद राजा बन गया था। बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक ये राजा रहा था। इसका मूल नाम अगर पूछा जाए अलाउद्दीन खिलजी का तो मूल नाम था अली गुरशाप। अली गुरशाप किसका मूल नाम था? तो अलाउद्दीन खिलजी का था। जब ये राजा बना तब इसने अलाउद्दीन खिलजी की जो उपाधि धारण करके ये गद्दी पर बैठा था। कुछ और उपाधियां थी इसकी जिसका नाम है सिकंदर द्वितीय, सिकंदर सानी, ये सब किसको कहा जाता था? अलाउद्दीन खिलजी को कहा जाता था। इसके अलावा इसने सैनिकों को जो है नगद वेतन देने की शुरुआत की। पहले नगद वेतन नहीं दिया जाता था। स्थायी सेना रखी इसने, स्थायी सेना की नींव रखी। घोड़े को दागने की प्रथा, सैनिकों का हुलिया लिखना भी शुरू किया। जैसे जो घोड़े होते हैं वो बार बार एक ही घोड़े ना आए, एक व्यक्ति के पास दो घोड़े होते थे तो वो बदल बदल के लेके जाएं। सैनिकों का हुलिया लिखा रहेगा तो कोई जो जो सैनिक नहीं है वो नहीं शामिल हो सकता सेना में। इस तरह के लोग जो प्रॉपर जिनको ट्रेनिंग प्राप्त होगी वही लोग आ सकते हैं। इस तरह से उसने सुधार किए थे। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना के लिए बहुत सारे सुधार किए थे। अलाउद्दीन खिलजी ने घोड़े को दागने की प्रथा शुरू की। इसके अलावा सैनिकों का हुलिया लिखना शुरू किया जिससे पता रहे कि कौन कौन सेना में है। इसके अलावा भू राजस्व दर को इसने बढ़ाया था। भू राजस्व का जो कर था उसको बढ़ा के इसने आधा कर दिया था, वन बाई टू कर दिया था। जो लगभग सभी राजा थे उनके में वन बाई सिक्स रहता था, लेकिन इसके टाइम पे आधे तक पहुंच चुका था जो कर व्यवस्था थी वो। तो मतलब ये कर बढ़ा था। इसके अलावा मूल्य नियंत्रण प्रणाली जो थी, बाजार का जो सामान था वो सस्ती दामों पर मिलने लगा था, क्योंकि जो इसने सैनिक जो थे उनके वेतन में कटौती की थी। जो सेना में ज़्यादा लोग हो गए थे इसलिए ज़्यादा वेतन नहीं दिया जा सकता था, इसलिए सेना के जो व्यक्ति थे, सैनिक थे, उनके वेतन में कटौती कर ली, लेकिन बाजार की जो कीमतें थीं वो नियंत्रित कर दी, जिससे वो लोग आस, आसानी से सामान खरीद सकें। तो इस तरह से बाजार मूल्य नियंत्रण प्रणाली जो है बहुत अच्छे से लागू की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। इसने कुछ अधिकारियों की नियुक्ति की थी जो बाजार का बाजार पर नियंत्रण रखते थे, जैसे व्यापारियों पर नियंत्रण कौन रखता था? दीवाने रियासत। इसके अलावा बाजार अधीक्षक कौन होता था? शहना ए मंडी। बाजार में घूमकर निरीक्षण कौन करता था? तो बरीद करता था। इसके अलावा जो किसानों का बकाया वसूलता कौन था? तो दीवाने मुस्तखराज वसूलता था। इसके अलावा कर वसूलने का काम आमिल का होता था, आमिल का आ, कर वसूलता था। इसने अलाउद्दीन खिलजी ने घरी और चरी कर भी लगाया था। पूछा जा सकता है घरों पर और जो दुधारू जो पशु होते थे उस पर कर किसने लगाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने लगाया था। इसके अलावा जो अमीरों को भूमि दी गई थी या फिर जो संत महात्मा होते हैं उनको जो भूमि दे दी जाती है जिससे कर नहीं मिलता है, वो सब इसने ले ली थी अलाउद्दीन खिलजी ने और उसको खालसा भूमि में बदल दिया था। मतलब वो जो राजा की भूमि हो जाती थी, जो राज व्यवस्था होती थी उसके अंतर्गत आ जाती थी वो भूमि और उससे भी कर मिलने लगता था। इस तरह से उसने सभी भूमि को खालसा भूमि में बदल दिया था। खूत मुकद्दम और चौधरी जो होते थे उनका जो पैतृक अधिकार होता था कर वसूलने का, उसको भी खत्म कर दिया था। उसके लिए अलग अधिकारी नियुक्त कर दिया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अमीर खुसरो जो काफ़ी फेमस है, जिसे तोताए हिंद भी कहा जाता है, सितार की खोज, तबला की खोज की थी अमीर खुसरो ने, वो किसके दरबार में रहते थे? तो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहते थे। इसके अलावा मलिक काफूर जो था, मलिक काफूर का एक और नाम है हजार दिनारी। इसको हजार दिनार में खरीदा गया था, गुजरात विजय के दौरान खरीदा गया था, जब अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात विजय की थी उस टाइम पे इसे खरीदा गया था। और इसने जो दक्षिण भारत के जितने भी अभियान थे अलाउद्दीन खिलजी के, सब में इसी ने नेतृत्व किया नेतृत्व किया था मलिक काफूर ने। तो मलिक काफूर की एक बहुत अच्छी भूमिका है अलाउद्दीन खिलजी के विजय अभियान में। आगे बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी के स्थापत्य क्या क्या है, कौन कौन सी स्थापना करवाई थी। तो जमैयत खाना एक मस्जिद का निर्माण करवाया था, अलाई दरवाजा बनवाया था, सीरी का किला बनवाया था, हजार खंबा महल या फिर हजार सितून महल, ये सभी चीज़ें दिल्ली में स्थित है। हजार खंबा महल बनवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। आगे बात करते हैं, अब यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी के बारे में सभी चीज़ें खत्म हो गई। खिलजी वंश में यही इंपॉर्टेंट था एक। फिर आगे बात करेंगे तुगलक वंश की, तीसरा वंश है ये। ये 1320 से तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी तक चला था। पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत का सबसे लंबा टाइम तक लंबे टाइम पीरियड तक चलने वाला जो वंश था वो कौन सा था, तो यही था तुगलक वंश। सबसे लंबे टाइम तक सबसे बड़ा वंश यही था। अब प्रमुख शासक इसके कौन कौन से हैं? तीन प्रमुख शासक हमें पढ़ने हैं यहाँ पर, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक। अब अंतिम शासक भी यहाँ पे जान लीजिए, तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था, तो नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक, जिसके टाइम पे तैमूर का आक्रमण हुआ था, तैमूर लंग का आक्रमण तेरह सौ अट्ठानबे में। उसके बाद तुगलक वंश पूरी तरह से खत्म हो गया था। तो पूछा जाता है कि तैमूर लंग का आक्रमण किसके टाइम पे हुआ, नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक के टाइम पे तेरह सौ अट्ठानबे में। अब यहाँ पे पहला जो है जिसने जो संस्थापक था तुगलक वंश का, उसका नाम था गयासुद्दीन तुगलक, जिसने तेरह सौ बीस में तुगलक वंश की स्थापना की। अब यहाँ पे गयासुद्दीन तुगलक के बारे में पढ़ना है, जो कि संस्थापक था तुगलक वंश का।
अगर पूछा जाए कि नहर निर्माण की प्रक्रिया को शुरू किसने करवाया था दिल्ली सल्तनत में, तो प्रमुख जो योगदान था वो था गयासुद्दीन तुगलक का, इसने शुरुआत करवाई थी। इसके अलावा तुगलक तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसने करवाई थी? गयासुद्दीन तुगलक ने करवाई थी। डाक चौकी की स्थापना किसने करवाई थी? गयासुद्दीन तुगलक ने। यातायात प्रबंधन किसने करवाया था? गयासुद्दीन तुगलक ने। गयासुद्दीन तुगलक जो था एक मध्यम मार्गी था, मतलब इसकी जो सेना वाली नीति होती थी वो काफ़ी कठोर होती थी और जो जनता के साथ इसका व्यवहार था वो काफ़ी नरम होता था, इसलिए इसे मध्यम मार्गी कहा जाता था। गयासुद्दीन तुगलक का जो निजामुद्दीन औलिया एक संत थे, प्रसिद्ध संत उस टाइम पे दिल्ली में, उनसे बहुत मतभेद रहता था। ये मिलना चाहते थे गयासुद्दीन तुगलक जो है निजामुद्दीन औलिया से, लेकिन औलिया ने परमिशन नहीं दी कि हमसे कोई शासक नहीं मिल सकता, ऐसा कहते थे ये। तो गयासुद्दीन तुगलक ने कहा कि या तो कुछ एक रकम निर्धारित की कि इतना रुपया जमा करो राजकोष में या फिर यहाँ से दिल्ली से आप चले जाओ। तो उस टाइम पे गयासुद्दीन तुगलक जो है बंगाल में बुगरा खां का एक विद्रोह हुआ था, उसका दमन करने के लिए गए थे। तब निजामुद्दीन औलिया को ये संदेश भिजवाया था कि आप छोड़ दो दिल्ली। तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा था हुजूर दिल्ली अभी दूर है। तो दिल्ली अभी दूर है ये किसने कहा था, किसके लिए पूछा जा सकता है? तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा था गयासुद्दीन तुगलक के लिए। जब ये आ रहे थे वहाँ से विजय अभियान से अपने बंगाल से, तो एक लकड़ी का महल बनवाया था। जो इनके जो बेटे थे जौना खां यानी मोहम्मद बिन तुगलक ने इनके लिए एक लकड़ी का महल बनवाया था। वहीं पे इनका स्वागत करने के लिए जब ये गए तो वो लकड़ी का महल टूट गया और गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई। इसलिए ये कहा जाता है कि दिल्ली अभी दूर है, उससे पहले ही मर चुके थे गयासुद्दीन तुगलक। तो ये सब इन्हीं की कहानियाँ हैं। आगे बात करते हैं यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में। मोहम्मद बिन तुगलक जो है पूरी दिल्ली सल्तनत का अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा, सबसे ज़्यादा विद्वान, सबसे ज़्यादा समझदार कौन व्यक्ति है, तो वो है मोहम्मद बिन तुगलक। यहाँ पे आप जितनी भी चीज़ें पढ़ रहे हैं इसको बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, रिवीजन के बिना कुछ नहीं होगा। तो जितना भी लोग पेड ग्रुप में हैं वो लगातार ये सब चीज़ें रिवाइज करते रहें। जितना पहले भी आपको पीडीएफ दिया जा चुका है उसको भी लगातार रिवाइज करते रहिए। अब मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सबसे धार्मिक था, पढ़ा लिखा था, विद्वान था। बचपन का नाम अगर पूछा जाए तो बचपन का नाम था इसके जौना खां। इसके अलावा इसकी उपाधियां थी कुछ, जैसे अमीर उल मोमिनीन इसे कहा जाता था। कुछ इसकी योजनाएं थी, जितनी भी योजनाएं मोहम्मद बिन तुगलक ने लागू की थी, योजनाएं तो सभी अच्छी लागू की थी, लेकिन सब में ये असफल रहा था, इसलिए असफल शासक, सबसे असफल शासक कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक को। अब यहाँ पे देखते हैं इसने क्या क्या काम किए थे जो सभी असफल रहे थे। दोआब में कर वृद्धि कर दी। दोआब कहते थे जो गंगा यमुना का दोआब होता था, वहाँ पे कृषि अच्छी होती थी, इसलिए यहाँ पे कर में वृद्धि कर दी, जिससे यहाँ पे किसानों का विद्रोह होने लगा, तो ये भी असफल हो गया। राजधानी परिवर्तन किया, दिल्ली से दौलताबाद राजधानी ट्रांसफर कर दी, लेकिन यहाँ पे भी लोग जो हैं गुस्सा हो गए। कोई का अगर पूरा जो है लोगों का घर ही उजड़ जाता है, अगर वहाँ से उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाए कहीं और उनकी राजधानी बना दी जाए, तो इस तरह से गुस्सा उभर के आता है, उससे भी विद्रोह होने लगे, तो राजधानी परिवर्तन भी इसका असफल रहा था। सांकेतिक मुद्रा का इसने प्रचलन करवाया, जो सोने चांदी के सिक्के चलते थे उसे बंद करवा के इसने सस्ते कांसे वगैरह के, तांबे वगैरह के सिक्के चलाना चालू किया, जिससे वो सिक्के जो हैं अलग अलग जगह पे लोग खुद ही छाप, टकसालें अलग अलग जगह पे बनने लगी, खुद ही लोग घर में पैसा छापने लगे, तो इस तरह से ये भी असफल हो गया।
खुरासान और कराची अभियान इसने किया था, जिसमें इसने सैनिकों को पहले ही वेतन दे दिया था और वहाँ पे जो कंडीशंस थी, बहुत बर्फबारी हो रही थी, या अफगानिस्तान के साइड इसने ये अभियान किया था, ये भी पूरी तरह से असफल रहा था क्योंकि सैनिक जो हैं उतना ट्रेंड नहीं थे, तो ये भी सब असफल हो गया जितनी भी योजनाएं थी। आगे बात करेंगे, एक विभाग की स्थापना करवाई थी मोहम्मद बिन तुगलक ने, जिसका नाम है अमीर कोही। तो पूछा जाता है अमीर कोही की स्थापना किसने करवाई? मोहम्मद बिन तुगलक ने। किस विभाग से संबंधित था ये? तो कृषि से संबंधित था ये। इसके अलावा इसके टाइम पे मोरक्को का एक यात्री आया था जिसका नाम है इब्न बतूता। इब्न बतूता की पुस्तक काफ़ी फेमस है रेहला। तो रेहला किसकी पुस्तक है? इब्न बतूता की। किसके दरबार में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आया था। कहाँ से आया था? मोरक्को से आया था। और कुछ टाइम तक ये मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में काजी के पद पर भी नियुक्त था। तो ये सभी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा मोहम्मद बिन तुगलक ने एक जैन संत थे, जैन ऋषि थे, जिनका नाम था जिन प्रभा सूरी। तो पूछा जा सकता है कि जिन प्रभा सूरी को संरक्षण किसने प्रदान किया था दिल्ली सल्तनत में? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने प्रदान किया था। डाक व्यवस्था को इसने मजबूत किया। इसके अलावा घट्टा अभियान, इसका एक घट्टा अभियान था तेरह सौ इक्यावन का, उसी टाइम पे इसकी मृत्यु हो गई। तो घट्टा अभियान के दौरान इसकी मृत्यु हो गई। और इसी के टाइम पे एक चीज़ पूछा जा सकता है कि हरिहर और बुक्का ने जो विजयनगर की स्थापना की थी, किस मुगल शासक के, किस दिल्ली सल्तनत के शासक के टाइम पे की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे की थी विजयनगर की स्थापना हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने तेरह सौ छत्तीस में। अब आगे बात करेंगे, अगला जो शासक है वो है फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक ने दो बार अपना राज्याभिषेक कराया था। एक बार तो घट्टा में ही जब मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई इस अभियान के दौरान तेरह सौ इक्यावन में, तभी इसने अपना राज्याभिषेक कराया। उसके बाद जब दिल्ली आ गया तो फिर से इसने अपना राज्याभिषेक किया। ये चचेरा भाई था मोहम्मद बिन तुगलक का। इसके अलावा इसने प्रमुख नगरों की स्थापना की थी। पहले का नाम है हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद। जौनपुर की स्थापना किसके नाम पर की थी पूछा जाता है तो जौना खां के नाम पर की थी। मोहम्मद बिन तुगलक के बचपन का नाम था जौना खां, उसी नाम पर इसने अपने भाई के नाम पर जौनपुर की जौनपुर की स्थापना की थी। नहर प्रणाली जो है बृहद स्तर पर इसने विकसित की थी। नहर प्रणाली शुरुआत किसने की थी? गयासुद्दीन तुगलक ने। और इसको जो विकसित एकदम चरम सीमा तक कौन लेके गया था तो फिरोज शाह तुगलक। और इसने एक सिंचाई पर भी कर लगाया था। सिंचाई पे जो कर लगाया था उसका नाम होता था हके शर्ब। तो हके शर्ब एक बटे दस भाग होता था, कर लिया जाता था, एक तरह का सिंचाई कर था। आगे बात करेंगे, फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था। तो ये पहला मुस्लिम शासक था जिसने ब्राह्मणों पर जजिया लगाया था, फिरोज शाह तुगलक। दो बार राज्याभिषेक कराया था, पहली बार घट्टा में, दूसरी बार दिल्ली में। इसके अलावा अमीरों को जागीर देने शुरू कर दिया था इसने। जो जागीर देने की प्रथा बंद हो चुकी थी उसको जो फिरोज शाह तुगलक था इसने फिर से बढ़ावा दे दिया। इस तरह से भ्रष्टाचार फिर से बढ़ने लगा था फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। और धीरे धीरे जो है दिल्ली सल्तनत अपने पतन की ओर, जो तुगलक वंश था अपने पतन की ओर बढ़ने लगा था। फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है, दो आत्मकथाएं इनकी।
पहली जो इन्होंने खुद से खुद से लिखी थी, पहला इसका नाम है फुतुहात फिरोज़ शाही। तो फुतुहात फिरोज़ शाही किसकी रचना है? फिरोज शाह तुगलक की रचना है, आत्मकथा है एक। इसके अलावा तारीखी फिरोज शाही किसकी रचना है? बर्नी की रचना है, जो बर्नी एक प्रसिद्ध लेखक थे, उनकी रचना है तारीखी फिरोज शाही। तो अलग अलग है दोनों। आगे बात करेंगे, कुछ विभाग की स्थापना की थी जो मैचिंग में पूछे जाते हैं। पहला है दारुल सफा, एक तरह का चिकित्सालय होता था फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। दीवाने खैरात, ये दान विभाग होता था। दीवाने इस्तिहाक पेंशन विभाग होता था। दीवाने बंदगान, ये दास प्रथा का, दास जो रहते थे यहाँ पे रहते थे दीवाने बंदगान में। तो ये, ये कुछ विभाग हैं फिरोज शाह तुगलक के। आगे बात करेंगे, बहुत सारे स्थापत्य इन्होंने विकसित किया था। बहुत सारे जो किले वगैरह पहले बने थे उनका जो पुनर्निर्माण, उनकी मरम्मत भी करवाई थी। लोक निर्माण विभाग की स्थापना करवाई थी फिरोज शाह तुगलक ने। इसके अलावा फिरोज शाह तुगलक ने खिड़की मस्जिद का निर्माण करवाया था, बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण करवाया था, कुतुब मीनार की मरम्मत करवाई थी, जो कुतुब मीनार की जो नींव रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी, इसके बाद इल्तुतमिश ने उसको पूर्ण करवाया। फिर फिरोज शाह तुगलक ने इस पे इसकी मरम्मत करवाई थी कुतुब मीनार की। मदरसा ए फिरोज शाही नाम की नाम का मद, मदरसा बनवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। इसके अलावा अशोक के दो अभिलेख, टोपरा का अभिलेख और मेरठ का अभिलेख ट्रांसफ़र करके दिल्ली ले आया था फिरोज शाह फिरोज शाह तुगलक। कहाँ पे ले आया था? तो फिरोज शाह कोटला जो जगह है दिल्ली में, वहाँ पे स्थापित करवा दिया था टोपरा और मेरठ के अभिलेख को। आगे बात करेंगे सैयद वंश। अब चौथा जो वंश आ गया सैयद वंश, तुगलक वंश के बाद चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक था। स्थापना किसने की थी? खिज्र खां ने इसकी स्थापना की थी सैयद वंश में। और जो खिज्र खां की नियुक्ति थी किसने की थी? तो तैमूर लंग ने नियुक्ति की थी खिज्र खां की सैयद वंश की स्थापना के तौर पर। और तैमूर लंग किसके टाइम पे आया था? तो तुगलक वंश का जो अंतिम शासक था, जो भी हमने देखा था, उसके टाइम पे आया था, जिसका नाम था नासिरुद्दीन तुगलक। तो नासिरुद्दीन तुगलक के टाइम पे तैमूर लंग का आक्रमण हुआ। तैमूर लंग ने खिज्र खां को यहाँ पर नियुक्त कर दिया दिल्ली के एक संरक्षक के रूप में। और खिज्र खां ने अपनी उपाधि जो है सुल्तान नहीं धारण की, खुद को सुल्तान नहीं कहता था, ये खुद को अपने तैमूर लंग के अंडर ही मानता था। तो रैयत आला की इसने उपाधि धारण की थी। कुछ और प्रमुख शासक हैं सैयद वंश में, मुबारक शाह है, मोहम्मद शाह है, अलाउद्दीन आलम शाह है, लेकिन ये सभी इंपॉर्टेंट नहीं है। सैयद वंश में बस इतना याद रखिए कि सैयद वंश की स्थापना किसने की? खिज्र खां ने की। आगे बात करते हैं लोधी वंश, जो पांचवा वंश है, ये चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक रहा था। जब मुगल वंश की स्थापना हो गई पंद्रह सौ छब्बीस में, तब ये खत्म हुआ। तो ये अंतिम वंश है सल्तनत काल का, लोधी वंश। और इसकी संस्थापक कौन थे, इसकी स्थापना किसने की थी? तो बहलोल लोधी ने लोधी वंश की स्थापना की थी चौदह सौ इक्यावन में। और ये बहुत लंबे टाइम तक ये राजा रहा था बहलोल लोधी। इसने एक उपाधि धारण की थी जिसका नाम है मकसद ए अली। बहलोली सिक्के भी किसने चलाए? तो बहलोली सिक्के बहलोल लोधी ने चलाए थे। अगला जो प्रमुख शासक है और लोधी वंश में एकमात्र जो क्वेश्चन पूछा जाएगा सिकंदर लोधी से ही पूछा जाएगा। दूसरा प्रमुख, दूसरा ये शासक था यहाँ पे लोधी वंश का।
तीन प्रमुख शासक हुए, पहला बहलोल लोदी, दूसरा सिकंदर लोदी, तीसरा इब्राहिम लोदी। तो लोदी वंश के तीन शासक बहलोल, सिकंदर और इब्राहिम। अब सिकंदर लोदी के बारे में पढ़ना है तो ये लो, लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था और इसने क्या क्या काम किए तो 1504 में इसने आगरा नगर की स्थापना करवाई थी। तो आगरा नगर की स्थापना किसने करवाई? सिकंदर लोदी में, लोदी ने 1504 में। और आगरा को राजधानी कब बनाया गया तो 1506 में। इसने एक माप का जो पैमाना स्टैंडर्ड वो निर्धारित किया था, उसका नाम था गजे सिकंदरी। तो गजे सिकंदरी का आविष्कार किसने किया था? सिकंदर सिकंदर लोदी के टाइम पे हुआ था। इसके अलावा सिकंदर लोदी ने मुहर्रम और ताजिया जो निकलती थी उसको बंद करवा दिया था, तो पूछा जा सकता है ये। और एक चीज़ और पूछा जाता है कि जो सिकंदर लोदी था वो किस उपनाम से कविताएं लिखता था? तो गुलरुखी उपनाम से, अपने नाम से नहीं लिखता था ये, गुलरुखी नाम से ही कविताएं भी लिखता था। इसने इसको गायन शैली में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, तो इसने लज्जत ए सिकंदर शाही नाम का एक गायन का ग्रंथ, फारसी भाषा में लिखा हुआ गायन का ग्रंथ इसके टाइम पे बना था, जिसका नाम था लज्जत ए सिकंदर शाही। पूछा जा सकता है किस भाषा में है, तो ये फारसी भाषा में है। और ये भी चीज़ पूछी जा सकती है कि किस किस चीज़ से संबंधित है, तो ये गायन से संबंधित है। आगे बात करते हैं इब्राहिम लोदी, जो अंतिम शासक था दिल्ली सल्तनत का और लोदी वंश का। और इसके टाइम पे घटोली का युद्ध हुआ। घटोली का युद्ध में ये 1517 से 18 के बीच में हुआ था, जिसमें ये राणा सांगा से हार गया था। अब दूसरा जो इसका प्रमुख युद्ध है वो है पानीपत का पहला युद्ध, जो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था 1526 में। और बाबर ने इब्राहिम लोदी को बुरी तरह से हरा दिया था इस युद्ध में 1526 की पानीपत के पहले युद्ध में। और इस तरह से ये पूरा लोदी वंश खत्म हो जाता है। तो पूरी दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजा कौन है? इब्राहिम लोदी, जिसको हराया बाबर ने और मुगल वंश की स्थापना की। अब मुगल वंश जो अगला टॉपिक है PET का, अगला सिलेबस में दिया हुआ टॉपिक, वो अगले वीडियो में कवर करेंगे। PET का पेड ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पूरा डिटेल देखने के बाद आप PET का पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको सभी शॉर्ट नोट वगैरह प्रोवाइड कर दिए जाएंगे टेस्ट और क्विज के साथ ही। ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.